Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, automobile engine series का ये पार्ट नाइन है। शुरू के आठ वीडियोस में मैंने Engine oil के अलग अलग टॉपिक्स को कवर किया। सारे ही वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Car के engine oil और Bike के engine oil में क्या Difference है। क्या हम लोग Bike में Car का engine oil या फिर Car में Bike का engine oil डाल सकते हैं और उससे क्या क्या नुकसान हो सकता है। तो वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं, चाहे Car में, चाहे Bike में, चाहे Scooter में, किसी में भी जब Engine oil को डाला जाता है तो Engine oil का काम ये होता है कि इंजन के जितने भी मूविंग पार्ट्स है, जैसे कि आप देख सकते हो पिस्टन हो गया, पिस्टन रिंग हो गया, या फिर जो कनेक्टिंग रॉड है, जो क्रैंक शाफ्ट है, जो क्लच है, गियर बॉक्स है, बेयरिंग्स है, इन सबको लुब्रिकेट करना, इनमें फ्रिक्शन से बचाना यानी कि घर्षण से बचाना, इनको वेयर आउट से बचाना यानी कि इनको घिसने से बचाना और इन्हें ठंडा भी रखना। तो ये काम होता है Engine oil का। अब फ्रेंड्स, लेकिन दिक्कत ये है कि जो Car का कंस्ट्रक्शन होता है और जो Bike का कंस्ट्रक्शन होता है ये अलग अलग होता है। अब देखिए, Car में क्या होता है कि भले ही जो इंजन है वो ट्रांसमिशन सिस्टम यानी कि गियर बॉक्स के साथ कनेक्टेड होता है, लेकिन Car का जो इंजन है उसका कंपार्टमेंट अलग होता है, उसका ऑयल सम्प अलग होता है और उसमें अलग से ऑयल होता है। वहीं दूसरी तरफ जो गियर बॉक्स है उसका भी कंपार्टमेंट अलग होता है और उसके लिए ऑयल अलग होता है। इसलिए यह कहा जाता है कि Car में हमें Engine oil अलग डालना चाहिए और जो ट्रांसमिशन ऑयल यानी कि जो गियर बॉक्स का ऑयल है वो अलग डालना चाहिए। जबकि Bike के केस में ऐसा नहीं है। Bike में भी जो हमारा इंजन है वो गियर बॉक्स के साथ कनेक्टेड तो होता है, लेकिन चाहे इंजन सारा हो या चाहे गियर बॉक्स हो, ये सब एक ही कंपार्टमेंट में होते हैं। और जो Engine oil होता है वो सिर्फ एक ही Engine oil इंजन के पार्ट्स को, गियर बॉक्स को और जो क्लच है, इन सबको वो लुब्रिकेट करता है। तो बेसिक Difference तो ये हो गया। और इसी वजह से जो Engine oil बनाया जाता है Car के लिए या फिर जो Bike के लिए, उनका जो केमिकल कॉम्पोजिशन होता है, जो प्रॉपर्टीज होती है, वो अलग अलग होती है। अब चूंकि जो Car वाला Engine oil है उसका मेन प्राइमरी फंक्शन बस ये है कि जो इंजन के पार्ट्स है उन्हें लुब्रिकेट करना, उन्हें फ्रिक्शन से बचाना और फ्यूल एफिशिएंसी को मेंटेन करके रखना, इसलिए वहां पे जो फ्रिक्शन मॉडिफायर है उसका यूज किया जाता है और वो कम लेवल पे होता है फ्रिक्शन मॉडिफायर। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो Bike होता है, अब उसकी जो Bike का Engine oil होता है उसकी ये भी जिम्मेदारी होती है कि इंजन के सारे पार्ट्स को तो हमको बढ़िया से क्लीन करके रखना है, लुब्रिकेट करके रखना है, लेकिन उसका ये भी काम है कि जो क्लच है उसे अच्छी तरह से वेट करके रखना, लुब्रिकेट करके रखना, ताकि जब आप क्लच को दबाओ तो क्लच का एंगेजमेंट ज़्यादा बेहतर तरीके से हो, क्लच स्लिप नहीं करे। और उसी इंजन का ये भी काम होता है कि गियर बॉक्स जहां पर सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन होता है उसे भी बचाना है, इसलिए वहां पे जो फ्रिक्शन मॉडिफायर होता है उसका लेवल अलग होता है। और इसी से जुड़ा हुआ हमारा विस्कोसिटी इंडेक्स, क्योंकि सारा ही जो खेल है वो विस्कोसिटी का ही होता है। अब विस्कोसिटी को आसान लफ्जों में कहना हो तो जो हमारा Engine oil है वो कितनी अच्छी तरह से जो इंजन के अंदर में स्लाइड करेगा, मूव करेगा, फ्लो करेगा, उसे विस्कोसिटी कहते हैं। अब विस्कोसिटी किसी भी Engine oil की जितनी कम होगी उससे क्या होगा कि वो Engine oil ज़्यादा ज़्यादा जल्दी जल्दी स्लाइड करेगा, लेकिन उससे दिक्कत ये आ जाएगा कि वो सही से ठहर नहीं पाएगा इन पार्ट्स के ऊपर में और लुब्रिकेट नहीं कर पाएगा। विस्कोसिटी जितना ज़्यादा बेहतर होगा उतना ही ज़्यादा गाढ़ापन होगा इन Engine oil का जो थिक लेयर बनेगा। तो इसलिए जो Car का Engine oil है उसकी विस्कोसिटी अलग होती है और जो हमारा Bike का Engine oil है उसकी विस्कोसिटी अलग होती है। और ये भी मैं आपको बता दूं कि ज़्यादातर जो ऑटोमोबाइल कंपनी वो यही मानती है कि जो Bike है वो ज़्यादा प्रेशर और ज़्यादा स्ट्रेस पे रहता है जब वो Bike का इंजन ऑपरेशन में होता है, क्योंकि वजह यह है कि जो Bike का इंजन होता है वो कॉम्पैक्ट साइज का होता है, छोटा साइज का होता है और वो ज़्यादा आरपीएम में काम करता है। यानी कि जब इंजन का ऑपरेशन होता है उस टाइम पे जो क्रैंक्स है, जो हमारा पिस्टन है वो ज़्यादा तेजी से अप डाउन मूव करता है कॉम्पैक्ट साइज की वजह से हाई स्पीड पे, और इस वजह से भी जो फ्रिक्शन है वो ज़्यादा जनरेट होता है और इंजन ज़्यादा जल्दी जल्दी गर्म होता है। तो इस टाइम पे क्या होता है कि जो Engine oil का मॉलिक्यूल है वो ब्रेक करने लगता है अगर Engine oil सही नया नहीं डाला जाए Bike के अंदर में। और इसके बाद ये होता है कि Engine oil का जैसे ही मॉलिक्यूल ब्रेक होता है तो जो विस्कोसिटी है वो कम हो जाती है और इंजन का लुब्रिकेशन सिस्टम वो सही से काम नहीं करने लगता है। इसलिए ये ज़रूरी होता है कि हम Bike में copolymer based advanced viscosity modifier वाला ही Engine oil यूज करें। फ्रेंड्स, ये सारे ही टेक्निकल टर्म्स हैं जिसको समझना होगा कि हमें जो Car का Engine oil है और जो Bike का Engine oil है वो अलग-अलग होता है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूं कि अगर हम लोग Bike में Car का Engine oil या फिर Car में Bike का Engine oil डाल देंगे तो क्या होगा। सबसे पहले Bike की बात करते हैं। तो Bike में जब Car का Engine oil डाला जाएगा तो सबसे पहले तो प्रॉब्लम आएगा क्लच के साथ। अब ज़्यादातर Bike में वेट क्लच का यूज़ किया जाता है और जो वेट क्लच होता है उसे लुब्रिकेशन का जरूरत पड़ता है। हालांकि Car वाले Engine oil से भी इन जो क्लच है उनका लुब्रिकेशन तो होगा, लेकिन वो सही तरीके से नहीं होगा, क्लच स्लिप करेगा जब आप क्लच को इंगेज करोगे। इन शॉर्ट होने ये वाला है कि जब आप थ्रॉटल लोगे, एक्सेलेटर लोगे तो इंजन से रेस का तो आवाज आएगा, लेकिन आपका जो Bike है वो एक्सेलेटर नहीं पकड़ेगा, पावर का लॉस होगा, क्योंकि जो क्लच होता है वही इंजन के द्वारा प्रोड्यूस करने वाले पावर को फर्दर आगे गियर बॉक्स तक भेजता है। दूसरा जो प्रॉब्लम आएगा वो गियर बॉक्स के साथ आएगा। गियर बॉक्स में फ्रिक्शन बढ़ जाएगा क्योंकि जो Car का Engine oil होता है उसका जो फ्रिक्शन मॉडिफायर का लेवल होता है वो अलग आता है। एक और जो पॉइंट जहां पे दिक्कत आने वाला है वो है कूलिंग को लेकर। अब जो Bike का Engine oil होता है वो कूलिंग का भी काम करता है, वो पार्ट्स को ठंडा भी करता है, लेकिन चूंकि Car में जो कूलिंग सिस्टम है वो अलग होता है, कूलेंट वाला अलग होता है, उससे दिक्कत ये आने वाला है कि जो Car का Engine oil है उसमें जो कूलेंट की प्रॉपर्टी है वो कम होती है, तो इंजन ज़्यादा गर्म होगा, खास करके जब आप तेज तेजी गति से अपने Bike को चलाओगे। एक और पॉइंट दिक्कत आने वाला है कि देखिए अलग अलग Bike के लिए 100 सीसी, 200 सीसी, 300 सीसी सब के लिए Engine oil अलग अलग होता है। तो जो कार वाला इंजन ऑयल है हो सकता है कि वो साढ़े तीन सौ, चार सौ या छः सौ सीसी के Bike में सही से काम करे, लेकिन ये भी हो सकता है कि वो 100 सीसी में सही से काम नहीं करे। तो मैं यही कहूँगा कि जो Bike है वहाँ पे आप कार वाला इंजन ऑयल नहीं डालें। अगर गलती से आप डाल दिए तो घबराने की बात नहीं है। अगर आपने 500, 1000 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर भी चला दिया है तो दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आप उसे खाली कर दो और बार बार Bike में कार वाला जो इंजन ऑयल है वो नहीं डाले। अब अगर बात करें कि हम लोग कार में Bike का इंजन ऑयल डाल दे तो क्या होगा, ये बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि मोस्टली क्या होता है जो बाइक्स होती है, आप 99% बाइक्स देखोगे वो 400 सीसी के अंदर ही होती है, लेकिन जो हमारा कार होता है वो 1000, 2000, 3000 सीसी है, उससे ज़्यादा का भी होता है। तो 100, 200 सीसी वाला इंजन ऑयल आप 1000, 2000 में डालोगे तो दिक्कत आएगा। दिक्कत यह आएगा कि जो कार के पार्ट्स होते हैं उनका साइज जो है वो ज़्यादा बड़ा होता है, उनको अलग लेवल पे अलग प्रॉपर्टी वाले इंजन ऑयल की जरूरत होती है और उनका जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर होता है वो भी अलग होता है। इन शॉर्ट जो Bike का इंजन ऑयल है वो कार में सही से काम नहीं कर पाएगा। तो ये आप बिल्कुल गलती नहीं करें, कार में तो Bike का इंजन ऑयल डालने की सोचे भी नहीं और लोग डालते भी नहीं है। फ्रेंड्स ये तो हो गई इंजन ऑयल की बात। अब थोड़ा हम लोग कार के स्पेयर पार्ट्स की भी बात कर लेते हैं। अब फ्रेंड्स अगर आपके पास कार है और आप अपने कार के लिए 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot com online spare parts के एक्सपर्ट है और यहाँ से आप इंडियन कंपनी के कार्स के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी है उनके कार के 100% जेन्युइन पार्ट्स आसानी से मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स इनका इंटरफेस बहुत ही सिंपल है, जस्ट आपको अपने कार की manufacturing company, model, year, variant जानना है और उसके बाद आप अपने कार के लिए जो स्पेयर पार्ट्स उन्हें सर्च कर सकते हो। वहां पे आपको बहुत सारे स्पेयर पार्ट्स आ जाएंगे और आप अपने कार के लिए पार्ट्स चुन भी सकते हो। मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पे आपको अपने कार के मॉडल के हिसाब से OEM कैटलॉग भी मिल जाएगा। अलग अलग सेक्शन के लिए, यानी कि इंजन, ट्रांसमिशन, स्टीयरिंग और भी जितने सिस्टम है कार के, सबके अलग अलग आपको जो कैटलॉग है वो मिल जाएगा। इन कैटलॉग में उन सेक्शन का सारा ही पार्ट्स आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही आपको इन पार्ट्स का नंबर, जो डिस्क्रिप्शन है या कितनी क्वांटिटी लगने वाला है, ये सब आपको मालूम चल जाएगा। आप इन पार्ट्स की कंपैटिबिलिटी भी आसानी से चेक कर सकते हो और उसके बाद आप अपने पार्ट्स को ऑर्डर कर सकते हो। यहाँ पे 10 डेज का रिटर्न पॉलिसी भी है। तो फ्रेंड्स Boodmo डॉट कॉम में जरूर जाए, वहां से आप अपने कार के लिए पार्ट्स जरूर से मंगाए। जो वेबसाइट का लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.